हेलो फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो लेक्चर। आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर में हम करेंगे एबल टेस्ट। एबल टेस्ट मतलब कि अगर आपके पास कोई सीरीज प्रोवाइड हो और आपको प्रूफ करना हो कि यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस है, तो हमारे पास एक एबल टेस्ट भी रहता है जिसे हम प्रूफ कर सकते हैं कि यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है। ठीक है, तो आइए इस एबल टेस्ट के बारे में कंप्लीट जानकारी लेते हैं। तो एबल टेस्ट आपके पास होता क्या है, अगर आपको इस तरह की कोई सीरीज प्रोवाइड की जाए कि मतलब कि आपकी जो सीरीज है ना, दो टर्म बाय टर्म प्रोडक्ट है, ठीक है, दो सीरीज के कह लो एक तरह से। जैसे आपके पास यहाँ पे जो पहली टर्म होगी वो u one x v one x, दूसरी term u two x v two x, इनकी टर्म का प्रोडक्ट बन रहा है, इस हिसाब से चल रहा है। अगर आपको इस तरह की मतलब सीरीज प्रोवाइड करवाई जाए तब ये आपके पास एक रिजल्ट रहता है कि अगर आपके पास एक सीरीज आपको यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस हो, अगर इसके बारे में पता हो या आप उसको चेक कर पा रहे हो कि जिस इंटरवल में आपको बोल रहा है वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंस हो, ठीक है, और जो दूसरी है वो एक तो यूनिफॉर्मली मोनोटोनिक हो, ठीक है, जो आपकी दूसरी अदर है, एक तो आपके पास सीरीज कन्वर्जेंस होनी चाहिए, तो सीरीज है जो यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट होनी चाहिए। जो दूसरी है कल आप उसी सीक्वेंस देखोगे, ठीक है, अगर वो सीक्वेंस आपके पास मोनोटोनिक आ जाए और यूनिफॉर्मली बाउंडेड आ जाए, यूनिफॉर्मली बाउंडेड का मतलब ये होता है कि आप इंटरवल इंटरवल में से जो मर्जी वैल्यू उठा लो, इंटरवल में से जो मर्जी वैल्यू उठा लो, जो आपके पास सीक्वेंस सीक्वेंस ऑफ फंक्शन बनेगा ना, वो किसी भी पॉइंट पे अनबाउंडेड वैल्यू नहीं देगा, ठीक है, वो किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट से मतलब आपको एक ऐसा बाउंड मिलेगा जी आपकी सारी सीक्वेंस जिससे बाउंडेड हो जाएगी हर एक एक्स के लिए, हर एक एन के लिए। समझ पा रहे हो कि जैसे अब ये गया वी एन एक्स, ये कंप्लीट बाउंडेड आपको एक के मिलेगा जिसे कंप्लीट बाउंडेड हो जाएगी, चाहे आप ए जो मर्जी नेचुरल नंबर से ले लीजिए, ठीक है, और जो मर्जी एक्स ले लीजिए आप ए से बी के बीच में, जो मर्जी वैल्यू आप फंक्शन की ले लीजिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ये बाउंडेड तो ही बाउंडेड रहेगा। यूनिफॉर्मली बाउंडेड का मतलब ये है कि आपको एक बाउंड मिल जाएगा जो सारी कंप्लीट सीक्वेंस के लिए काम करेगा, उसे यूनिफॉर्मली बाउंडेडनेस के लिए प्रॉपर्टीज बोलते हैं। तब अगर आपके ये दो कंडीशन होल्ड कर जाए ना, जो आपके पास जो सीरीज है ना वो यूनिफॉर्मली कन्वर्ज हो जाएगी, कि मतलब कि एक सीरीज यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट हो, दूसरी मोनोटोनिक और यूनिफॉर्मली बाउंडेड हो, तो आपकी जो प्रोडक्ट है ना जो सीरीज की जो आपके पास जो हैगी है, तो ये फिर ये भी यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगी। आइए इसका प्रूफ देखते हैं। अगर आपके पास capital R N P partial remainder मान लो इस सीरीज का, अब पार्शियल रिमाइंडर क्या है, जब आप ये सीरीज का सम निकालते हैं ना, इसको के पी एन मान लो, कि जो पार्शियल सम मान लो के एन प्लस पी और माइनस के एन प्लस वन, तो जिसके बाद जो बचेंगी वो टर्म बचेगी ना, आपके पास क्या बचेंगी, U N plus one X, V N plus one x, ये टर्म बचेंगी। तो ये पार्शियल रिमाइंडर होगा, इसे पार्शियल रिमाइंडर का नाम दे दिया। जैसे कि ये चीज़ देख रहे हो, पार्शियल रिमाइंडर ही बन रहा है ना। पार्शियल रिमाइंडर आपको जब उसको सम करो, जब कोची के अंदर करते थे, कोची थ्योरम के अंदर, तो वो चीज़ है, जब आप उसको माइनस करके जो टर्म लिखोगे ना तो उसको पार्शियल रिमाइंडर बोलेंगे। तो आपका पार्शियल रिमाइंडर है इस सीरीज का, and S N be a sum of N term and R N P a partial remainder of this. आपको इस सीरीज का ये एस एन आपके एन टर्म का पार्शियल सम बताएगा और ये पार्शियल रिमाइंडर बताएगा। जनरल फॉर्म लेट कर ली इसको करने से पहले कि हमारे लिखने में आसान नहीं हो, ज़्यादा टिपिकल ना हो सके लिखने में, ठीक है। तब अब आपने, आपने इसको भी जनरल लेट कर लिया। अब प्रूफ करते हैं। प्रूफ करने का तरीका क्या था, हम कोची क्राइटेरिया से प्रूफ करेंगे। कोची क्राइटेरिया अगर हमारे पास सेटिस्फाई हो जाए तो हम बोल देंगे यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है, ठीक है। तो कोची क्राइटेरिया वाले ही लगाते हैं। कोची क्राइटेरिया के अंदर क्या होता है, जो पार्शियल रिमाइंडर होता था हम उसे लेस देन एप्सिलॉन प्रूफ करते थे। तो पार्शियल रिमाइंडर आपके पास ये है, ठीक है। अब ये इस तरह लिख लिया। अब आपने क्या था, U N plus one है, U N plus one X, ये पार्शियल रिमाइंडर बन जाएगा आर एन वन एक्स का। पार्शियल रिमाइंडर कैसे, अगर आप इसके पहले क्या नाम है ये करोगे U one U two up to so on U N plus one minus अगर इसके अंदर कर दोगे U one minus U two up to so on minus U N, तो आपके पास क्या बचेगा यू एन प्लस वन, ठीक है। तो आपके पास ये पार्शियल रिमाइंडर हो गया, ठीक है। तो सॉरी अपने R, R N one X ये बच जाएगा, तो इसको ये इसका नाम दे दिया, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे R N two X minus R N one X, जो आपके पास क्या बचेगा यहाँ पे यू एन प्लस टू, उस टर्म को इस तरह लिख दिया। यहाँ पे आपके पास R N plus two remainder में क्या बचेगा, ठीक है, वो चीज़ ये है, वो आपके पास जो टर्म बचेंगी यू एन प्लस वन तो plus U N plus two X, और यहाँ से माइनस का यू एन एक्स वन, यहाँ से बचा U N plus two X. वो पार्शियल रिमाइंडर है, ध्यान देना, चेक करना, ठीक है। तो आपको ये टर्म बचेंगी, उसको इन फॉर्म के अंदर लिख दिया यू एन प्लस वन को आपने, वी एन प्लस वन आपने वैसे ही वैसे लिया। हमने इसका लिखने का कारण ये पार्शियल रिमाइंडर लिखते हैं ना, आगे आपकी थ्योरम का प्रोसेस सही रहेगा। प्रोसेस को आपको दिमाग में बैठाना ही पड़ेगा क्या प्रोसेस आप यूज़ कर रहे हो सोल्व करने के लिए, ठीक है। ये प्रोसेस यूज़ करा, इस चीज़ को लिख लिया वैल्यू पुट करके। अब आपने क्या करा, वी एन प्लस वन वाली क्या नाम है R N, R N one X, मतलब जो आपका पार्शियल रिमाइंडर था वो अलग निकाल लिया कॉमन। तो आपके पास यहाँ पे क्या है वी एन प्लस एक्स, यहाँ पे भी आर एन वन था तो यहाँ पे V N plus two X, इस तरह करके आपने ये लिख लिया, मतलब सिंप्लीफाई कर लिया इक्वेशन को, जिसको आपको प्रूव करना है कि ये लेस देन एप्सिलॉन है, कि आप उसको कन्वर्ट कर रहे हो आपकी सिचुएशन के अंदर जो आपको गिवन है है, ताकि आप प्रूव कर सको।
अब देखिए फ्रेंड्स, अब अपनी स्टेटमेंट के अंदर हम वी एन एक्स को मोनोटोनिक सीक्वेंस लेके चले हैं, मोनोटोनिक सीक्वेंस लेके चले हैं। अगर कोई भी सीक्वेंस मोनोटोनिक है तो उसकी अपर अपर से मतलब value V N plus one minus lower value minus upper value के सेम साइन रहेंगे इन सब के, ठीक है, क्योंकि आपको पता है ये V N plus one x, V N plus two x up to so on, या तो ये लेस देन के साइन में आएँगे, लेस देन के साइन चलेंगे, या ग्रेटर देन के साइन चलेंगे, या ये सारी वैल्यू पॉजिटिव रहेंगी या ये सारी वैल्यू नेगेटिव रहेंगी, सबका साइन सेम एक ही रहेगा, अल्टरनेटिव साइन नहीं आ सकते आपके सीक्वेंस के अंदर। इन डिफरेंस के अंदर आपके पास अल्टरनेटिव साइन नहीं आ पाएँगे, सबके पास साइन एक रहेंगे। पहले आपने एक चीज़ ये ध्यान से देखो, ठीक है, क्योंकि आपने इसको मोनोटोनिक सीक्वेंस लेट करके चले हो, आपकी स्टेटमेंट यही थी कि अगर आपके पास ये मोनोटोनिक प्रूफ कर दो या आप आपके पास प्रोवाइड हो, ठीक है ना, या अपने पास स्टेटमेंट ये ये लेके चले गए हैं, तो उस चीज़ के कारण ये चीज़ एक सेम साइन ही रहेंगे। अब क्या अगर आपके पास ये सेम साइन में है और उसके बाद साथ ही साथ आपको ये प्रोवाइड करवाया गया कि जो ये वी एन एक्स है यूनिफॉर्मली बाउंडेड है, ये आपको गिवन के अंदर है फ्रेंड्स, ठीक है, आपने बस प्रूव करना है यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस के बारे में, ये चीज़ आपके पास गिवन है, आपने प्रोडक्ट को यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस प्रूव करना है, ठीक है। तो अब आपके पास ये यूनिफॉर्म बाउंडेड है तो V N x less than होगा किसी के से for every x in every x in A B and for every n belongs to natural number, मतलब कि आप कोई भी एन ले लो, कोई भी एक्स ले लो, आपको एक सिंगल बाउंड मिल जाएगा, ठीक है। अगर ये सारा बाउंडेड है तो V N x less than K हो जाएगा। और सिमिलरली अगर आपके पास ये यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस प्रोवाइड कराई गई है, अगर ये आपके पास यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस है गया है तो ये जो पार्शियल रिमाइंडर है गए हैं वो less than epsilon by three के होंगे। इसको चाहे अभी आप लेट ना करो इस टर्म को, आप बाद में लेट भी कर सकते हो, क्योंकि आपने एप्सिलॉन बाई थ्री के ही क्यों लिया ये दिमाग में उठता है। अब बाई थ्री के लेना था हमें कैसे पता चला, चाहे इसको एक बार आप उस पोजीशन को खाली छोड़ दीजिए, क्योंकि ये आगे सोल्व करते हैं तब पता चलता है कि हमने क्या चीज़ लेनी होती है। इस ब्लॉक को चाहे एक बार आप खाली छोड़ सकते हो ताकि अपनी कैलकुलेशन सिंपल हो सके, टफ ना बने, ठीक है। यहाँ पे हमने कोची क्राइटेरिया यूज करा है, कोची क्राइटेरिया यूज कर लिया, ठीक है। अब अपने पास देखते गए पार्शियल रिमाइंडर देखते हैं उस सीरीज का जिसको हमने प्रूव करना है कि कन्वर्जेंट है, ठीक है। अब आपके पास ये सारी टर्म बाउंडेड होगी के से, ये भी के से, ये भी के से, ये हम लेके चले बाउंडेड है के से, ठीक है, लेट कर लिया बाउंडेड है के से। और ये सारे टर्म किससे लेस देन हो जाएँगी, अब साइलेंट बाई थ्री के, क्योंकि आप यहाँ पे इन पे ये लगा दो ना, मोड लगाओ दोनों तरफ, आपने मोड को प्रूफ करना है ना, यहाँ मोड लगाओ, फिर मोड अलग अलग कर देना, फिर लेस देन का साइन आ जाएगा।
लेस देन का साइन आ जाएगा, तो यहाँ पे सीधा लेस देन का साइन यूज़ करा मैंने, ठीक है। आपके पास लेस देन का साइन आ जाएगा। अब एप्सिलॉन बाई थ्री के V N plus one x, ये टर्म बच गई अब आपके पास। अब यहाँ पे थ्री के लेट करा था, अगर आप थ्री के लेट नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे इनको अब ये लेस देन आपने के पुट करा, के के लिख के कैंसिल आउट हो जाएगा, आप सिंपल के भी लिख सकते हैं, आपकी इच्छा है ये, ठीक है। सिंप्लीफाई सोल्व करना है आपने किस तरह करना है ये आपकी मर्जी होती है, बस जब मर्जी आपकी तब तक ही रहेगी, आप गलत स्टेप ना ले लो, ठीक है। वहाँ पे ये चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। अब यहाँ पे हुआ, अब यहाँ पे क्या हुआ, इस चीज़ को पॉजिटिव कर लिया। अब यहाँ पे ये मोड लगा हुआ है तो यहाँ पे मोड लेस देन था, हटा लिया, ये प्लस का साइन हो जाएगा, ये यहाँ पे मोड आ जाएगा, तो यहाँ पे टू के हो गया। मैंने इस तरह सोल्व कर लिया इसको, ठीक है। तो यहाँ पे टू के आ गया क्योंकि मैंने थ्री के लेट करा था तो मैंने उस हिसाब से सोल्व करना था। अगर आप पहले के के पुट कर देते, अगर आप इस तरह भी नहीं सोचना चाहे तो इस तरह समझ लिए, आपने यहाँ पे मोड को लेस देन के लेट करा था ना, तो यहाँ पे नेगेटिव का साइन आ गया, नेगेटिव का साइन आ गया तो फिर आपने मोड में लेके सोल्व कर लिया उस चीज़ को, समझ रहे हो, उस चीज़ को इस तरह सोल्व कर लिया, वहाँ से कैंसिल आउट हो गए, तो अब आपके पास ये टू के आ गया, ये आपके पास साइन बच गया। ये कंडीशन तो अब आपके पास है ही है, for every n greater than equal to m. यहाँ से कोची क्राइटेरिया वाली आपको कंडीशन मिल गई, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, कोची क्राइटेरिया आपको यहाँ पे प्रूफ हो गया, इसका मतलब ये आपका यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंस प्रूफ हो गया, ये आपकी Abel's theorem प्रूफ हो गया। आइए इसके रिगार्डिंग एक Example देखते हैं ताकि आपको और क्लैरिफिकेशन हो सके इसके बारे में। अब आपके पास एक Example है, इसको प्रूव करना है, ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंस है इन जीरो के वेयर जो के है आपका ये कंडीशन होल्ड कर रहा है, ठीक है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है। तो यू एन एक्स आपको उसको ये लेट कर लिया, वी एन एक्स आपने ये लेट कर लिया। अब ये आपको खुद को ध्यान देना पड़ेगा, ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि आपको अपनी सीरीज के अंदर कौन सा आपको यू एन एक्स मानना है, कौन सा वी एन एक्स मानना है, ठीक है, कि आपको ये चीज़ आपको थोड़ा देखना पड़ेगा। अगर ये आप क्वेश्चन थोड़ा सॉल्व करोगे, देखोगे, अपने आप एक्सपीरियंस होगा ना, तो आपको अपना दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। वरना रॉकेट साइंस नहीं, ये रॉकेट साइंस नहीं है जो आपको समझना है। हाँ, अगर आप थोड़ा सा कोशिश नहीं करोगे, मेहनत नहीं करोगे, तो आपके लिए रॉकेट साइंस ही बनेगा ये। अब आपने दोनों तरफ मॉडुलस लगाया, ठीक है, आपको पता है एन क्यूब हमेशा लेस देन रहेगा n cube plus x cube, क्योंकि एक्स क्यूब आपका यहाँ कहाँ से बिलोंग कर रहा है, पॉजिटिव वैल्यूज के अंदर बिलोंग कर रहा है, जीरो टू के, कुछ पॉजिटिव टर्म ही ऐड होगी, नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता, तो ये टर्म हमेशा बड़ी रहेगी। तो one by n cube plus x cube always less than one by n cube, ठीक है, ये टर्म रहेगी। तो ये चीज़ यहाँ पे यूज़ कर ली, यहाँ पे यूज़ कर ली। बाय पी टेस्ट हमें पता है ये कन्वर्जेंट है, ठीक है, ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है। अब यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है गया तो इसका मतलब ये भी यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट है। ठीक है, तो आपका मतलब पहले ये हो गया कि ये आपका यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट हो गई ये चीज़। अब दूसरा क्या प्रूफ करना था, मोनोटोनिक, दूसरा, और आपने दूसरी बात प्रूफ नहीं हुई, सीक्वेंस आपकी मोनोटोनिक चाहिए और यूनिफॉर्मली बाउंडेड होनी चाहिए सीरीज के लिए आपके पास। सीरीज आपको, सॉरी सीरीज आपकी ये थी, सीक्वेंस आपका ये प्रूफ करना कि मोनोटोनिक है और बाउंडेड होगी। सीक्वेंस है एन एक्स स्क्वायर, आपकी क्या बनेगी, one x square, two x square, three x square. ये देखिए आपकी मोनोटोनिक सीक्वेंस बनेगी, जिस तरह चलिए जो मर्जी एक्स की वैल्यू ले लियो इस इंटरवल के बीच में, इसने मोनोटोनिक ही बनना है। तो सीक्वेंस आपकी मोनोटोनिक है और एन स्क्वायर आप जो आपका एक्स स्क्वायर है वो किस इंटरवल के अंदर बिलोंग कर रहा है, जीरो से के। इसने अप्रोच कहाँ करना है, जीरो पे, तो कन्वर्जेंट हो जाएगी हर एक के लिए। ठीक है, सीक्वेंस जो आपकी ये कन्वर्जेंट है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट सीक्वेंस है, सीक्वेंस ऑफ फंक्शन है। तो इसका मतलब कोई भी अगर आपके यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट तो वो बाउंडेड भी होगी, यूनिफॉर्मली बाउंडेड होगी। ठीक है, ये आपका रिजल्ट है। तो बाय एबल टेस्ट ये आपका यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होगा। अगर आपको कोई डाउट आए तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। और इसी के साथ वीडियो लेक्चर समाप्त करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो लेक्चर अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। Thank you.